उत्र प्रदेश पॉलिस में अगले 6 महीने में 40,000 और भरतिया निकलने जा रही है अगर आप 12 पास हैं तो इसके लिए अभी से तयारिया शुरू कर दीजे प्रदेश के मुख्य मंतरी योगी आदत तनात ने हाल ही में कारिक्रम में कहा कि अगले 6 महीने में यूपी पॉलिस में 40,000 से अधिक भरतिया होंगी जल्द ही इसकी भरति प्रक्रिया शुरू की जाएगी ऐसे में अगर आपको यूपी पॉलिस की नौकरी चाहिए तो तयार हो जाएगे इस वक्त में आप डेट कर दो आपको यूपी पॉलिस में अभी 60,000 से अधिक कॉंस्टबल के पदो पर भरतिया चल रही है इसके लिए लिखित परिक्षा हो चुकी है अब इस परिक्षा में पास होने वाले अभी अर्थियों को फिसिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा इन भरतियों के लिए लगभग 50,000,000 से अधिक अभी अर्थियों ने आविदन किया था हालक इसमें से 6,000,000 से अधिक परिक्षारती ने परिक्षा छोड़ दी थी इसमें भी खास बाती है कि यूपी के अलावा आन्य राज्यों से भी यूपी पॉलस कॉंस्टेबल भरती के लिए आविदन आये थी ऐसे यूवाओ के लिए खुश खबरी अब यूपी पॉलस कॉंस्टेबल भरती की परिक्रिया चल रही है कि इसी बीस येम योगी आदितनात ने 40,000 और भरतीयों की घोशणाया कर दी है जो ऐसे वाओ के लिए खुश खबरी है जो किसी कारण मशिस भरती परिक्षा में नहीं शामिल हो पाए थे या इस परिक्षा में न सिलेक्ट हो पाए तो उन्हें अगले छे महीने के भीतर दुबारा मौखा मिल जाएगा मुखी मंतर योगी आदितनात ने लोक भवन में आविजित एक कारिक्रा में यूपी पॉलस भरती परिक्षा को लेकर कहा कि ऐसा शायद पहली दफा हुआ है कि इतने बड़े पैमाने पर किसी नागरेक पॉलस भलकी परिक्षा विश्व में कहीं एक साथ बिना किसी समस्या के समपन हुई है उन्होंने कहा कि अगले 6 महीने में यूपी पॉलस में 40,000 पदों के लिए भरती परिक्रिया शिरू की जाएगी मुख्य मंतरी योगी आदितनात ने इस दौरान सार्वजनिक परिक्षा में अनुचित साधनों की रोक थाम अधिनियम 2024 को लेकर गाइडलाइन्स दिये हैं और इसकी भी सराहना की है अब कौन को रप्लाई कर सकता है या आप जानना चाहते होंगे उसका जवाब में बताती है यूपी पॉलस कॉंस्टबल के पदों पर अप्लाई करने के लिए अभिर्थी का बार्वी पास होना अनेवार्य है इसके अलावा उमिद्वार की उम्र सीमा 18 से 25 साल की भी तर होनी चाहिए आरक्षित वर्ग के उमिद्वारों की आयू सीमा में छूट दी जाती है इसके अलावा एक खास बात ये भी है कि यूपी पॉलस कॉंस्टबल की भरतियों के लिए किसी भी राज्य के युवावों को आवेदन वो कर सकते हैं ये सबसे राहत की बात है इन पदों पर आवेदन के लिए उम्मिद्वार का यूपी का निवासी होना जरूरी नहीं है तो ये खबर सिर्फ यूपी के लिए नहीं अगर आप यूपी से बाहर के भी हैं तो इन 40,000 भरतियों के दोरन आप भी आवेदन कर सकते हैं पर पीछे महीने के भी तर निकलने जा रही हैं न्यूज इटीन इंडिया चोपाल एक ऐसा मंच जहां जब जब बात निकलेगी तो सिर्फ दूर तक नहीं बलकि दुनिया के कोने कोने में जाएगी क्योंकि इस बार बात होगी भारत के वैश्विक महाशक्ती बनने के लक्ष पर सरकार, समाज, सेलेबरिटी और स्पोर्ट स्टार्स के साथ न्यूज इटीन इंडिया चोपाल देखिए सिर्फ न्यूज इटीन इंडिया पर